आप सभी लोग का सुवागत है आपके चैनल फ्यूचर ओन्लाइन क्लासेस में आज हम इस वीडियो में बिहाद डियले इंट्रेंस एक्जाम 2022 के लिए समान्ने अध्यन के सेट 12 को लाया हूँ जिसमें महत्यपून 20 प्रशन को देखेंगे क्योंकि आपके एक्जाम में 20 प्रशन पूछे आएंगे इसलिए मैं 20 प्रशनों का सेट चला रहा हूँ इससे पहले मैंने 11 वीडियो पुरी तरह से कंप्लीट किया है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर असानी से देख सकते हैं इस वीडियो में जो है महत्यपून 20 प्रशन को देखेंगे जो की काफी महत्यपून रहेंगे आपके डियलिड के इंट्रेंस एक्जाम 2022 के लिए तो चलते हैं प्रशन के ऊपर तो पहला प्रशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा तो 1971 में यूध लड़ा गया था और उस समय जो है भारत के रक्षा मंतरी जो है जग जीवन राम थे तो इसका एंसर क्या हो जाएगा? आपका चार हो जाएगा समझ में आ गया कि भारत और प्रशन के बीच जो यूध हुआ था 1971 में उस समय भारत के जो रक्षा मंतरी थे वह जग जीवन राम जी थे अगले प्रशन को देखते हैं तो अगला प्रशन आपको यहाँ पर दिख रहा होगा भारत का सरवादिक ठंडा इस्थान कौन सा है? तो भारत का सबसे ठंडा वाला इस्थान जो है वह द्रास है तो इसका answer क्या हो जाएगा option आपका B हो जाएगा द्रास जो है भारत का सबसे ज़्यादा जो है सरवाधिक ठंडा वला इस्थान है उसके बाद आपका लेह और सिरी नगर है अगले प्रस्ण की तरफ बढ़ते हैं तो अगला प्रस्ण आपको है गुजरात में इस्तित स्टा स्टाइचू अफ यूनिटी की उचाई कितनी है तो गुजरात में जो इस्टाइचू अफ यूनिटी है उसके उचाई जो है 182 मीटर है तो इसका answer क्या हो जाएगा option आपका 4 होगा लेकिन इससे related बहुत सारा प्रस्ण हो सकता है कि इस्टाइचू अफ यूनिटी जो है व अभी वर्तमान जो हमारे देश के परधान मंतरी सिरी नरेंदर दामुजदर समूधी है इन्होंने किया था तो इतना 4-5 कोशन यहां से बन गया आपको समझ में आ गया अगले प्रस्ण के तरह बढ़ते हैं तो अगला प्रस्ण आपको है सीजर कप निम्न में से किस खेल से सम्मंदित है तो वह जो है बन मिंटन से सम्मंदित है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा ओप्शन अपका ए हो जाएगा अगले प्रस्ण को देखते हैं तो अगला प्रस्ण आपको यहां स्क्रीन पर दिख रहा होगा चीन के साथ देखे चीन के साथ सबसे लंबी सीमा निमल 1226 किलो मिटर 1126 किलो मिटर जो है हिमाचल परदेश का जो सीमा है वो चीन के साथ सटा हुआ है मतलब लगता है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा ओप्सेन आपका दो हो जाएगा अगले प्रस्न के तरह बढ़ते हैं तो नेक्स्ट आपका प्रस्न है 124 वा संसोधन बिधेयक ज जो है आर्थिक आरक्षन के लिए जो है मतलब इसका संबन्दित है क्योंकि इसी के माध्यम से आपने देखा होगा कि 2019 में एक नया केटेगरी को सामिल किया गया EWS जो कि मतलब वीकर सेक्षन के लिए था जो कि जो जो जेनरल केटेगरी के है उनमें अगर जो वेक्ति आठ से कम कमाते हैं उनका जो साल में उनका इस कटेगरी में आना अनिवारे हैं तो इसलिए जो है आर्थिक आरक्षन का संसोधन किया गया 124 संसोधन विधैक 2019 में देखे करंड के साथ जो है काफी महत्रपूल प्रस्न मैं इस सेट में कराने वाला हूँ जरूर आप वीडियो को देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है जो जरूर सच्राइब करेंगे शेयर कुरेंगे अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को अधिक शेयर करेंगे अगले परस्न को देखते हैं तो अगला परस्न आपका है निमलिकित में से किस सहर में उनियन बैंक और का मुख्याले है तो भारत में जो है Union Bank of India जो आपका एक bank है इसका मुख्याले जो है यह मुंबाई में है तो इसका answer क्या हो जाएगा option आपका A हो जाएगा अगले प्रश्ण को देखते हैं तो अगला जो है कुस्तिबेक आंधि उनकी पतनी का नाम था याद रखेंगे अगले प्रश्ण को देखते हैं तो अगला प्रश्ण आपका है जोती राओ फुल्ले द्वारा सत्य सोथक्स समाज की किया स्थापना किस वर्श की गई थी तो जोती राओ फुल्ले द्वारा जो है सत्य सोधक समाज की स्थापना 1870 इस्विम में की गई थी तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका B हो जाएगा मतलब 2 हो जाएगा अगले प्रस्ण के तरफ बढ़ते हैं तो अगला प्रस्ण आपको यहाँ पर दिख रहा होगा कि राष्टिये पोशन संस्थान कहा परिस्तित है तो राष्टिये पोशन संस्थान जो है यह हैदराबाद राज्ये में इस्तित है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा आपका चार नेक्स्ट देखते हैं तो नेक्स्ट आपका प्रस्ण है कि किस वर्ष भारतिये क्रिकेट टीम ने दूसरी बार पूर्षो का एक दिविश्व कप जीता देखें यहाँ पर पूछ रहा है कि किस वर्ष जो है भारतिये क्रिकेट टीम ने दूसरी बार वर्ड कप बना किर्केट में तो वह जो बना 2011 में बना धोनी की कप्तानी में जो है वर्ल्ड कप जीता था और पहला कप जो है 1983 HIS्वि में कि महत्यपून है तो मानोश शरीर में जो है सबसे बड़ी हड़ी जो होता है वो आपका फीमर होता है जो कि जांकी हड़ी होती है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका A हो जाएगा और जो आपको step is जो यहां दिख रहा है, जिसको उप्सन आपका A हो जाएगा अगले प्रस्न को देखते हैं तो अगला प्रस्न आपको दिख रहा होगा कि कमाख्या कमाख्या मंदिल जो है किस राज्य में इस्तित है तो कमाख्या मंदिल जो है यह और समराज्य में जो है इस्तित है तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका तीन नमर हो जाएगा अगले प्रस्ण को देखते हैं तो अगला प्रस्ण आपको यहाँ दिख रहा होगा देखे तो यहाँ PDF का जो फूल फॉर्म होता है यह बहुत सारे एक्जाम में पुछे गया है Air Force या डेलबे या जो भी आपके SSE के एक्जाम होता है उसमें यह कुछन जो है पूछा जा चुका है पहले ही इसलिए महत्तिपुन प्रस्ण है तो देखे PDF का जो फूल फॉर्म होता है वो आपका होता है पोटेवल डॉकुमेंट फॉर्मेट तो इसका एंसर हो जाएगा आपका option A अगले प्रस्ण के तरफ बढ़ते हैं तो अगला प्रस्ण आपका है विश्व थायराइट दिवस देखे विश्व थायराइट दिवस प्रतिवस कम मनाया जाता है तो विश्व थायराइट दिवस जो है प्रतिवस 25 मई को जो है मनाया जाता है तो इसका एंसर क्या हो तो इसका एंसर क्या हो जाएगा option आपका 4 हो जाएगा अगले प्रस्ण को देखते हैं तो अगला प्रस्ण आपका है निमलिखित में से कौन सी गूफा देखें निमलिखित में से कौन सी गूफा महरास्ट में इस्तित है तो एलोडा की गूफा जो है महरास्ट राजे में इस थ्री अगले प्रस्ण को देखते हैं तो अगला प्रस्ण आपका है भारत और भुटान की बीच कौन सी सीमा डैस भारत राज्यों से लगती है मतलब कितनी सीमा भारत और भुटान की बीच कि सीमा कितने भारती राज्यों से लगती है तो भारत और भुटान की सीमा जो है भा पार राज्यों से लगती है वो मैं आपको बता दू पर्सिम मंगाल और सम अरुनाचल परदेश